हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर ताज़ा मौसम समाचार में। चलिए जानते हैं देश भर के मौसम का हाल। वीडियो को शुरू करने से पहले कमेंट बॉक्स में बताएं अपने जिले का नाम। उत्तर प्रदेश के उनचास जिलों में आज 6 अक्टूबर को भारी बारिश की संभावना है, जिसको देखते हुए मौसम विभाग आईएमडी ने येलो अलर्ट भी जारी किया है। बता दें कि इन राज्यों में भारी बारिश की संभावना है, मौसम विभाग ने व्यक्त की है। मौसम विभाग द्वारा जारी अलर्ट के अनुसार चित्रकूट, कौशाम्बी, प्रयागराज, फतेहपुर, प्रतापगढ़, सोनभद्र, मिर्जापुर, चंदौली, वाराणसी, संत कबीरनगर, जौनपुर, गाजीपुर, आजमगढ़, मऊ, बलिया, देवरिया, गोरखपुर, बस्ती, कुशीनगर, महाराजगंज, सिद्धार्थनगर, गोंडा, बलरामपुर, श्रावस्ती, बहराइच, लखीमपुर खीरी, सीतापुर, हापुड़, कानपुर देहात, कानपुर शहर, उन्नाव, लखनऊ, बाराबंकी, रायबरेली, अमेठी, सुल्तानपुर, अयोध्या, अम्बेडकर नगर, बरेली, पीलीभीत, शाहजहांपुर, जालौन, हमीरपुर, महोबा, झांसी और ललितपुर में भारी बारिश की संभावना है। इन जिलों में विभाग ने येलो अलर्ट जारी किया है। आपको बताते चलें, उत्तर प्रदेश के ज़्यादातर जिलों में बीते एक सप्ताह से बारिश नहीं हुई है। इस दौरान लोगों को उमस भरी गर्मी का सामना करना पड़ रहा है। मौसम विभाग आईएमडी ने बारिश की संभावना जताई है। मौसम विभाग के अनुसार राज्य के उनचास जिलों में बारिश की संभावना है। इसको लेकर विभाग ने येलो अलर्ट जारी किया है। विभाग ने खास तौर पर महाराजगंज, सिद्धार्थनगर, बलरामपुर, श्रावस्ती, बहराइच और लखीमपुर में भारी बारिश की आशंका जताई है। झारखंड में होती रहेगी बारिश। मौसम केंद्र ने कहा है कि झारखंड में अभी बारिश से राहत नहीं है। मौसम केंद्र ने कहा है कि 6 अक्टूबर को झारखंड में भारी बारिश की संभावना जताई गई है। राज्य के मध्य भाग यानी रांची समेत बोकारो, गुमला, हजारीबाग, खूंटी एवं रामगढ़ तथा उत्तर पश्चिमी भाग यानी पलामू, गढ़वा, चतरा, कोडरमा, लातेहार तथा लोहरदगा में भारी बारिश की संभावना जताई गई है। राजस्थान में हो सकती है बारिश। राजस्थान के कुछ इलाकों में एक बार फिर बारिश हो सकती है। मौसम विभाग के मुताबिक आने वाले दिनों में एक बार फिर राजस्थान में झमाझम हो सकती है बारिश। मौसम केंद्र जयपुर ने कहा है कि एक नए वेदर सिस्टम के असर से राजस्थान के कुछ इलाकों में बारिश हो सकती है। मौसम विभाग के मुताबिक भरतपुर के धौलपुर, करौली बारिश के साथ हवाएं चल सकती हैं। आपको बताते चले, बिहार में होगी बारिश। बिहार में मानसून की वापसी में अभी थोड़ा और समय है। मौसम विभाग के अनुसार प्रदेश में 10 अक्टूबर तक मानसून का थोड़ा प्रभाव नजर आने की संभावना है। बंगाल की खाड़ी में बने कम दबाव का क्षेत्र होने के कारण 6 से 7 अक्टूबर को राजधानी पटना सहित बिहार के कुछ जिलों में मेघ गर्जन, वज्रपात व हल्की वर्षा का पूर्वानुमान मौसम विभाग की ओर से व्यक्त किया गया है।
एमपी में कल से शुरू होगा भारी बारिश का सिलसिला। बंगाल की खाड़ी में बने दो चक्रवात। बंगाल की खाड़ी में बने दो चक्रवातों के चलते मौसम विभाग ने मध्य प्रदेश में एक बार फिर बारिश की संभावना जताई है। मध्य प्रदेश में खरीफ की फसलों की कटाई जोरों पर है। चिंताजनक खबर यह है कि राज्य में फिर से मानसून सीजन शुरू हो सकता है। आपको बता दें, यहां आज बारिश का येलो अलर्ट। उत्तर प्रदेश के कुछ इलाकों में एक बार फिर अच्छी बारिश के आसार हैं।